हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है रेहान और आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल RehanAutomobile में। तो उम्मीद करता हूं आप लोग बिल्कुल अच्छे से होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आप लोगों का डिमांड था कि सर सेवन सीटर एसयूवी के बारे में बतलाइए और उसको हम पर्सनल भी चल सकते हैं और भाड़ा में भी चल सकते हैं, तो मैंने आप लोगों के लिए सबसे पहले टाटा सुमो विक्टा का वीडियो बनाया था, जो कि आप मिनिमम एक लाख से दो लाख के बजट में बिल्कुल ख़रीद सकते हैं, पर्सनल यूज़ भी कर सकते हैं और भाड़ा में भी चल सकते हैं। उसके बाद मैंने बतलाया था टाटा सुमो गोल्ड के बारे में कि टाटा सुमो गोल्ड आप दो लाख से लेकर के साढ़े तीन लाख तक ले सकते हैं और पर्सनल यूज़ भी कर सकते हैं और भाड़ा में भी चल सकते हैं। सुमो विक्टा का और सुमो गोल्ड का दोनों का भाड़ा में काफ़ी डिमांड है, तो आप ये दो एसयूवी खरीद सकते हैं। और अगर इनका डिटेल जानना चाहते हैं आप टाटा सुमो विक्टा का या टाटा सुमो गोल्ड का, तो मेरे चैनल पे जा कर के आप देख ले, तो सारा डिटेल आप लोगों को समझ में आ जाएगा। तो बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि सर आपने तो सुमो का वीडियो बना दिया, पर हम लोग तरफ सुमो चलता नहीं है, तो हमारे लिए प्लीज़ बोलेरो का वीडियो बना दीजिए। तो आज मैं आप लोगों को बतलाने वाला हूँ बोलेरो के बारे में डिटेल से। तो चलिए इसी उम्मीद के साथ आज का वीडियो शुरू करते हैं कि आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती होगी और मैं आप लोगों को जो इन्फॉर्मेशन देता हूँ वो बिल्कुल अच्छा लगता होगा, समझ में आता होगा और आप लोगों को काम आता होगा। और अच्छा लगता होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। और हाँ, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आज मेरे दस हज़ार सब्सक्राइबर हो गए हैं और एक छोटा यूट्यूबर के लिए दस हज़ार सब्सक्राइबर बहुत बड़ी बात होती है। तो जो लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया उसे बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से शुक्रगुजार हूँ मैं उन लोगों का जो मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करते हैं, जिससे मुझको मोटिवेशन मिलता है, हिम्मत मिलता है और मैं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो बना पाता हूँ और अच्छा अच्छा इन्फॉर्मेशन लेके आता हूँ। और अगर आप लोगों को किसी तरह का कोई कन्फ्यूज़न होता है, कोई क्वेश्चन होता है, तो आप मुझे मेरे यहाँ पे इंस्टाग्राम में मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरीके से आप अपना प्यार, अपना सपोर्ट बनाए रखें ताकि मैं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहूं। तो आज मैं आप लोगों को बतलाने वाला हूं Mahindra Bolero के बारे में। तो जैसा Mahindra Bolero के बारे में आप लोगों को पता ही है कि इसका डिमांड बहुत ज़्यादा है, इसको बहुत ज़्यादा लोग पसंद करते हैं और पर्सनल यूज़ भी करते हैं और भाड़ा में भी चलते हैं। तो पर्सनल यूज़ इसलिए करते हैं क्योंकि अच्छा लगता है, मेंटेनेंस कम है। और भाड़ा में क्यों चलते हैं? तो भाड़ा में भी इसलिए चलते हैं क्योंकि मेंटेनेंस कम है, उनका पैसा कुछ बच जाता है। और जो लोग भाड़ा में चलते हैं उनको पैसा बचाने के लिए वही कार चाहिए होता है जिसका मेंटेनेंस कम हो। तो सबसे पहले Mahindra Bolero की बात करते हैं तो ये डीजल इंजन में आता है और इसका माइलेज बहुत अच्छा है, कम से कम चौदह पंद्रह का माइलेज आपको इसमें मिल जाता है। और एक डीआई मॉडल है जिसमें सोलह और सत्रह तक का भी माइलेज आपको मिल जाता है।
तो सबसे पहले मैं आप लोगों को इसका मॉडल के बारे में बतलाता हूँ, क्योंकि Mahindra Bolero में बहुत सारे मॉडल हैं। तो 2004 में या 5 या 6 का मॉडल अगर आप देखेंगे तो उसमें आपको GLX मिलेगा। तो Mahindra Bolero GLX में जो फीचर्स मिलते हैं उसमें AC मिलता है और पावर स्टीयरिंग भी मिलता है। और GLX में एक मॉडल होता है जिसमें ना ही AC होता है ना ही पावर स्टीयरिंग होता है। तो उसके बाद बात करते हैं Mahindra Bolero DI की। और ये जो Mahindra Bolero DI है इसी का सबसे ज़्यादा डिमांड होता है भाड़ा के लिए। और डिमांड इसलिए होता है क्योंकि इसमें ना AC होता है, ना इसमें पावर स्टीयरिंग होता है, ना पावर विंडो होता है। और इसका जो सस्पेंशन होता है वो कमानी वाला होता है, जिसको पत्ती वाला सस्पेंशन बोलते हैं। और इसका जो मेंटेनेंस होता है वो बिल्कुल कम होता है, इसीलिए लोग इसको पसंद करते हैं। अगर इसको मेंटेनेंस करने की बात आए तो अगर चारों पत्ती का आप काम कराते हैं तो हज़ार से बारह सौ तक में ये बन जाता है। इसीलिए भाड़ा में इसका डिमांड बहुत ज़्यादा होता है। वैसे छोटे शहरों में और गाँवों और कस्बों में रोड भी अच्छा नहीं होता है, रोड का हालत बहुत ही ख़राब रहता है। तो ये जो पत्ती वाला होता है Mahindra Bolero DI, इसमें किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं होता है और आराम से चलता है, बार बार अलाइनमेंट का ज़रूरत नहीं पड़ता है। इसीलिए Mahindra Bolero DI को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और भाड़ा में चलते हैं। उसके बाद Mahindra Bolero DI में एक मॉडल ऐसा भी है जिसमें AC भी मिलता है और पावर स्टीयरिंग भी मिलता है। हाँ, बट उसमें पत्ती वाला ही सस्पेंशन होता है। उसके बाद Mahindra Bolero SLE है, SLX है और ZLX है। तो इस तरीके से देखा जाए तो SLE और SLX में आपको AC भी मिलता है, पावर स्टीयरिंग भी मिलता है और पावर विंडो भी मिलता है। और जो Mahindra Bolero ZLX है उसमें सारे फीचर्स होते हैं, जैसे कि उसमें आपको AC भी मिलता है, पावर स्टीयरिंग भी मिलता है और पावर विंडो भी मिलता है और उसमें वॉइस कमांड भी है। आपका अगर डोर खुला रहेगा तो वो भी बतलाएगा, हैंड ब्रेक इंगेज रहेगा तो वो भी बतलाएगा, फ्यूल कम रहेगा तो वो भी बतलाएगा, कितना माइलेज दे रहा है वो भी बतलाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि ZLX में बहुत सारे फीचर्स है। फुल्ली लोडेड Mahindra Bolero जो है वो ZLX है। तो अब बात करते हैं कि सेकेंड हैंड मार्केट में इतने सारे मॉडल्स हैं तो प्राइस क्या होगा। तो मैं आप लोगों को बतलाता हूं कि अगर 2004 का, 5 का या 6 का GLX है या DI है तो वो आपको एक लाख दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार से लेकर के डेढ़ लाख तक में आराम से मिल जाएगा। बस आपको ध्यान देना है कि उसका इंजन का कंडीशन अच्छा हो, बॉडी में रस्टिंग ना हो और टैक्स पेड होना बहुत ज़रूरी है। इस तरीके से देखा जाए तो 2007 का, 8 का, 9 का जो बोलेरो है वो आपको डेढ़ लाख से लेकर के ढाई लाख के रेंज में मिल जाएगा। बस डिपेंड करता है कि उसका कंडीशन कैसा है।
और इस तरीके से अगर देखा जाए 2010 से लेकर के 2015 का जो बोलेरो है वो ढाई लाख से लेकर के चार लाख, साढ़े चार लाख तक के रेंज में मिलेगा। डिपेंड करता है कि उस बोलेरो का कंडीशन कैसा है, कितना चला हुआ है, उसी के हिसाब से उसका ये प्राइस मैं आप लोगों को बतला रहा हूँ। और अगर बोलेरो 2015 का है, 16 का है, 17 का है तो वो चार लाख, साढ़े चार लाख, पाँच लाख, छः, साढ़े छः तक भी जा सकता है। तो कहने का मतलब है कि Mahindra Bolero का जो सेकेंड हैंड मार्केट में प्राइस है मिनिमम कम से कम जो है वो एक लाख से लेकर के आप छः लाख तक उसका प्राइस होता है। अब उसमें आपको ध्यान देना है कि वो कौन से साल का है, उसका कंडीशन कैसा है, उसका पेपर सारा कंप्लीट है कि नहीं, ये सारा चीज़ आपको ध्यान देना है और बिल्कुल चेक करना है और उसके बाद Mahindra Bolero खरीदना है। अब कुछ बातें Mahindra Bolero के बारे में, क्योंकि Mahindra Bolero काफ़ी ज़्यादा पसंद की जाती है। पसंद इसलिए की जाती है कि इसका मेंटेनेंस बिल्कुल कम है, इसका रीसेल वैल्यू बहुत अच्छा है और गांव में और कस्बों में और शहर में भी बहुत ज़्यादा Mahindra Bolero पसंद किया जाता है और इसका स्पेयर पार्ट्स भी आसानी से मिलता है, सर्विस कराना भी आसान है। तो कहने का मतलब ये है कि जो लोग पर्सनल यूज़ करना चाहते हैं वो वो भी Mahindra Bolero आराम से ख़रीद सकते हैं और जो लोग भाड़ा में चलना चाहते हैं वो भी Mahindra Bolero आराम से ख़रीद सकते हैं। और जो लोग भाड़ा में चलते हैं उन लोगों का ज़्यादा डिमांड डीआई का होता है। तो जैसा कि मैं हर वीडियो में आप लोगों को बता रहा हूँ कि ये लॉकडाउन का मैं वेट कर रहा हूँ, लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा उसके बाद मैं आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा कार लेकर के आऊँगा जिसको आप बिल्कुल ख़रीद सकते हैं और वही कार लेकर के आऊँगा जिस जिस कार को मैं तसल्ली से चेक करूँगा, जिसको मुझे लगेगा कि हाँ ये कार आप लोगों को देना चाहिए, वही कार मैं आप लोगों को दिलाऊँगा और बिल्कुल वाजिब प्राइस में। तो आज मैंने आप लोगों को Mahindra Bolero के बारे में सारा कुछ बतलाया अच्छे से कि वो कितना माइलेज देता है, उसका मेंटेनेंस क्या है, कौन-कौन सा मॉडल है और कितने प्राइस में ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगती होगी। और हाँ, Mahindra Bolero का वीडियो तो आज हो गया और अगर आप लोग स्कॉर्पियो का वीडियो चाहते हैं तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो पहले बना चुका हूँ स्कॉर्पियो का, आप जा कर के स्कॉर्पियो का वीडियो देख सकते हैं, उसमें आपको सारा डिटेल मिल जाएगा, उसका मेंटेनेंस, उसका माइलेज और कितने तक में Mahindra Scorpio मिनिमम ख़रीदना चाहिए और मैक्सिमम कितने तक में लेना चाहिए, सारा डिटेल स्कॉर्पियो का दिया हुआ है। तो इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आने वाला हूँ एक और एसयूवी के बारे में जिसको आप पर्सनल यूज़ भी कर सकते हैं और भाड़ा में भी चला सकते हैं। तो आज का वीडियो यही कंप्लीट करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और खुश रहें।